साथियों, समसद भवन की शक्ति का स्रोत, उसकी उर्जा का स्रोत हमारा लोगतंत्र है आजादी के समय किस तरह से एक लोगतंत्रिक राष्ट्र के रूप में भारत के अस्तित्व पर संदेह और संकाय जताई गई थी ये इतिहास का हिस्सा है असिक्षा, गरीबी, सामाजिक विविदता और अनुभव हिंता जैसे अनेक तरकों के साथ ये बविश्वानी भी कर दी गई थी कि भारत में लोगतंत्र असफल हो जाएगा आज हम गर्व से कह सकते हैं कि हमारे देश ने उन आशंकाओं को न सिर्फ गलत सिद्ध किया है बलकि 21 वी सदी की दुनिया भारत को एहम लोगतंत्रिक ताकत के रूप में आगे बढ़ते हुए देख भी रही है साथियों लोगतंत्र भारत में क्यों सफल हुआ क्यों सफल है और क्यों कभी लोगतंत्र पर आच नहीं आ सकती कि ये बात हमारी हर पीडी को जानना समझना बहुत आवशक है हम देखते सुनते हैं दुनिया में तेरवी शताब्दी में रचीत बैगना कारटरा की बहुत चर्चा होती है कुछ विद्वान इसे लोगतंत्र की बुनियाद भी बताते हैं लेकिन ये भी बात उतनी ही सही है कि मेगना कारटरा से भी पहले बारवी सताब्दी में 12 सेंचुरी में ही भारत में बगवान बश्वेश्वर का अनुभाव मंटबं अस्तित्व में आ चुका था अनुभाव मंटबं के रूप में उन्होंने लोग संसत का न सिर्फ निर्मान किया था बल्कि उसका संचालन भी सुनिश्चित किया था और बगवान बस्वेश्वर जी ने कहा था यी अनुभाव मंटब जनसबा नादिना मठू रास्त्र दा उन्नति के हागू अभी वृद्धी के पुरगाव की केलसा मादत्था दे यानि ये अनुभाव मंटबं एक ऐसी जनसबा है जो राज्य और राज्य के हित में और उनकी उन्नति के लिए सभी को एक जूट होकर काम करने के लिए प्रेरित करती है अनुभाव मंटबं लोक तंत्र का ही तो एक स्वरूप था साथियों इस कारखंड के और पहले जाएं तो तमिल नाडु में चेन्ने से असी पचासी किलो मेटर दूर उत्तरा मेरूर नाम के गाउं में एक बहुत ही एतियासिक साक्ष्य दिखाई देता है इस गाउं में चोल सामराज्य के दौरान दस्वी सताब्दी में पत्थरों पर तमील में लिखी गई पंचायत ववस्ता का वर्ण है 10th century और इसमें बताया गया है कि कैसे हर गाउं को कुडुम में केटेगराईज किया जाता था जिनको अगर आज की भाषा में कहना है तो हम आज उसको एक वाड कह सकते हैं उन कुडुम्बों से एक एक प्रतिनिती महासभा में भेजा जाता था और जैसे आज भी होता है इस गाउं में हजार वर्ष पुर्व जो महासभा लगती थी वो आज भी वहां मौजूद है और साथियों एक हजार वर्ष पुर्व बनी इस लोकतांत्र की बवस्ता में एक और बात बहुत महत्वपून थी उस पत्थर पे लिखा हुआ है उस सिलालेख में बढ़न है इसका और उसमें कहा गया है कि जन प्रतिनिती को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्ये गोसित करने का भी प्रावदान था उस जमाने में और नियम क्या था नियम ये था कि जो जन प्रतिनिती अपनी संपत्ति का ब्योरा नहीं देगा वो और उसके करीबी रिष्तेदार चुनाव नहीं लड़ पाएंगे कितने सानों पहले सोचिए कितनी बारी किसे उस समय पर हर पहलू को सोचा गया समझा गया अपनी लोगतांत्री परवपराओं का हिस्सा बनाया गया साथ क्यों लोगतांत्र का हमारे इतिहास देश के हर कोने में नजराता है कोने कोने में नजराता है कुछ शब्दों से तो हम बराबर परिचित है सभा, समीती, गणपती, गणादीपती ये शब्दावली हमारे मन मस्तिक में सद्यों से प्रवाइत है सद्यों पहले शाक्या, मल्ला और वेज्जी जैसे गणतत्र हो लिछ्वी, मल्लक, मडक और कंबोज जैसे गणराज्य हो या फिर मौर्यकार में कलिंग सभी ने लोग तंत्र को ही शासन का आधार बनाया था हजारों साल पहले रचीत हमारे वेदों में से रुगवेद में लोग तंत्र के विचार को समध्यान यानि समूचेतना कलेक्टिव कॉंसियसनेस के रूप में देखा गया है